नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर। तो सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के लिए जो है आपकी रिक्वेस्टेड डिमांड थी कि भाई हम हमारे जो है dbms के जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करवाए जाएं। तो उसी सीरीज में आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है two tier versus three tier architecture के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले जो है dbms से रिलेटेड और भी जो है मैराथन क्लासेज मैंने अपलोड की है, अगर आपने नहीं देखी है तो उसको जरूर देखिएगा। नेटवर्किंग, ऑपरेटिंग सिस्टम, जितने भी टॉपिक्स हैं उनको अलग अलग टॉपिक्स के हिसाब से अलग अलग क्लासेज आप सभी के लिए लाई जा रही हैं और बहुत ही शानदार क्लासेज और आप आप सभी का सपोर्ट भी बहुत अच्छा हमें मिल रहा है। तो उसी दौरान हम जो है अब आज इस वीडियो के अंदर, वीडियो थोड़ा छोटा होगा आज का, लेकिन इस कॉन्सेप्ट को हम ध्यान से समझेंगे ताकि आपके आने वाले लेवल के जो क्वेश्चन है उसके अंदर आपको प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए two tier versus three tier architecture में क्या होता है। देखिए टू टायर archietecture बेसिकली क्या करता है कि और इस चाहे ये लेवल माने या ये लेवल माने, इनका एक मेन उद्देश्य होता है, मेन पर्पज होता है कि क्लाइंट का जो एपीआई होता है उसके ऊपर या क्लाइंट के द्वारा जो डाटा रिक्वेस्ट किया गया है उसको डाटाबेस सर्वर से फेच करके उसका रिजल्ट प्राप्त करना। यानी यहां से कोई रिक्वेस्ट सेंड करना, इस रिक्वेस्ट में कुछ ना कुछ डाटा प्राप्त करने के लिए, भाई यूजर के कभी भी कोई रिक्वेस्ट करता है तो किस लिए करता है, कोई ना कोई डाटा एक्सेस करने के लिए करता है। तो यहां पर वो क्या करेगा कि अपनी रिक्वेस्ट को जो है यहां पर स्क्रीन यानी उसके सामने जो इंटरफेस होगा उसके ऊपर डालेगा और उसको सेंड करेगा। तो यहां पर जो है उस डाटा को फेच किया जाएगा कि भाई इससे रिलेटेड कोई डाटा है क्या, प्रोसेस किया जाएगा, रन किया जाएगा। अगर डाटा है तो उसका रिजल्ट वापस इसको भेज दिया जाएगा। इसके अंदर भी वही प्रोसेस है, बट इसके अंदर जो मेजर जो जो डिफरेंस है उनको जानने वाले हैं और इसमें सबसे ज्यादा जो है सिक्योर कौन सा है और एडवांटेजेबल कौन सा है, एडवांटेजेबल कौन सा है वो हम जानने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को शुरू कर रहा हूं, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले मैं देखिए टू टायर archietecture की बात करता हूं। इसमें क्या होता है कि यहां पर क्लाइंट और डाटाबेस जो होता है वो डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं। ठीक है, इनके बीच में कोई भी लेयर नहीं होता है। देखिए एक चीज कंफर्म रखिएगा अपने पास, टायर का मतलब होता है, ये टू टायर लिखा है मैंने, इसका मतलब आप लेयर भी कह सकते हैं, टू लेयर। ठीक है, यहां पर इसलिए मैंने देखो ये लेयर वर्ड भी यूज कर लिया अलग से। इसमें क्या होता है कि एक क्लाइंट है, मान लिया कि ये क्लाइंट है, ठीक है ना, अभी मैं इसको यहां पर जो है इंडिकेट कर रहा हूं भाई, यहां पर ध्यान दीजिएगा, एक क्लाइंट का स्क्रीन है। ठीक है, क्लाइंट क्या करता है, उसके स्क्रीन पर एक इंटरफेस होता है, एपीआई प्रोग्राम जो होता है उसके माध्यम से कुछ वो डाटा को फीड करता है। ठीक है, यानी कुछ रिक्वेस्ट करने के लिए अपने डाटा को इन बॉक्सेस के अंदर जो है वो फीड करता है कि मुझे इसका रिजल्ट चाहिए, या वो रिक्वेस्ट करता है, उस रिक्वेस्ट को वो करता है यहां से सेंड।
ठीक है ना, यहां से सेंड करेगा तो देखिए वो तो यूजर प्रोग्राम था, उस यूजर के अनुसार जो है, अब मान लीजिए आप एक बैंक के अंदर जाते हैं, बैंक के अंदर गया, मेरे को कुछ पैसे निकालने हैं, तो मैं क्या करूंगा, वो स्लिप जो होगी पेमेंट निकालने के लिए, विड्रॉल के लिए, मैं उसके अंदर कुछ डिटेल्स भरूंगा, उसको फिजिकली उस कैशियर को दे दूंगा जो पैसे देने के लिए बैठा है बैंक के अंदर। तो मैं उस व्यक्ति को दूंगा तो वो क्या करेगा, इसके अंदर डिटेल्स भरेगा, उसके सामने भी प्रोग्राम आता है, ठीक है ना, सॉफ्टवेयर ओपन हो रखा है, उसमें कुछ वो डिटेल्स जो है फिलअप करता है और वो डिटेल्स जो है वो उसके अंदर फिलअप करने के बाद उसको क्लिक करता है। तो वो जो जहां तक काम कर रहा है वो एपीआई के ऊपर काम कर रहा है, इंटरफेस के ऊपर काम कर रहा है, उसके सामने जो यूजर इंटरफेस आ रखा है उसके अंदर काम कर रहा है, लेकिन वो उसी टाइप में यहां तक नहीं पहुंचती है, ध्यान रखिएगा, वो उसी टाइप में यहां तक नहीं पहुंचती है। जब वो यहां से सेंड बटन को दबा देता है तो वो जो है रिक्वेस्ट यहां पर आने के बाद वो क्वेरी में कन्वर्ट हो जाती है। किसमें? क्वेरी। डाटाबेस होता है वो क्वेरी के अंदर जो है उसको रिक्वेस्ट को समझता है, तो वो यहां से आने के उपरांत जो है वो क्वेरी में कन्वर्ट होकर डाटाबेस के पास आएगी। डाटाबेस इस क्वेरी को क्या करेगा, प्रोसेस करेगा। प्रोसेस करने के बाद फेच कर लिया, प्रोसेस कर लिया, रन कर लिया। अब इसको लगा कि यहां पर ये डाटा जो है इसने चाहा है और ये डाटा यहां पर मिल रहा है, तो ये क्या करेगा, उस क्वेरी का जो रिजल्ट होगा वापस उस क्लाइंट के इंटरफेस पर भेज देगा, ठीक है ना, क्लाइंट के इंटरफेस पर जो है वो उसको भेज देगा। तो देखिए इसमें क्या हुआ कि डाटा से डाटाबेस सर्वर से डायरेक्ट जो है क्लाइंट कनेक्ट हो रहा है और अपने इंटरफेस के माध्यम से डाटा को फेच करवा रहा है, उसका रिजल्ट वापस मंगवा रहा है, ठीक है। अब इसमें एडवांटेज क्या हुआ, देखिए एडवांटेज आपको ये देखने को मिलेगा कि इसमें आपको यूजर जो है वो डायरेक्ट इससे कनेक्ट होकर जो है डाटा को प्राप्त कर रहा है, तो इसमें जो क्लाइंट होंगे वो लिमिटेड होंगे, यानी जो इसके जो क्लाइंट होते हैं एक्सेस करने वाले वो लिमिट होते हैं, ठीक है ना। तो इससे क्या है कि अगर कुछ किसी भी क्लाइंट के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई किसी भी, ठीक है, तो उसका मेंटेनेंस आसान है, हम जब चाहे उसके अंदर उसको मेंटेन कर सकते हैं डाटाबेस को, या उसके अंदर कोई फिजिकली प्रॉब्लम आ गई तो भी उसको आसानी से हम मेंटेन कर सकते हैं। अब देखिए इसका डिसएडवांटेज भी जान लीजिए टू टायर archietecture का। इसका डिसएडवांटेज आपको ये मिलेगा कि इसमें यूजर जो है वो डायरेक्ट टू डायरेक्ट कनेक्ट हो रहा है डाटाबेस के साथ, ठीक है ना, वो डायरेक्टली उसको कनेक्ट हो रहा है उस डाटाबेस के साथ, तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी इस डाटाबेस की जो सिक्योरिटी है उसके ऊपर कोई इफेक्ट भी पड़ सकता है। तो ये इसका डिसएडवांटेज होता है टू टायर archietecture का, ठीक है। इसको सिंपली अगेन मैं समझाना चाहूंगा आपको, अगर आप कंफ्यूज हो गए हैं, एक क्लाइंट का इंटरफेस होता है, उसके ऊपर जो यूजर होता है वो डाटा को फिल करता है किसी भी रिक्वेस्ट को प्राप्त करने के लिए या किसी डाटा को प्राप्त करने के लिए। मान लिया मेरे को पेमेंट निकालना है, तो मैं उसके अंदर जो यूजर जो होगा या मैं हूं, मैं अपने इंटरफेस के ऊपर बैठे बैठे यहां पर जो है डिटेल को फिलअप करूंगा। फिलअप करने के बाद जैसे मैं सेंड करूंगा तो वो यूजर इंटरफेस जो है वो उसको कन्वर्ट करेगा पहले क्वेरी में, ठीक है। क्वेरी में कन्वर्ट करने के बाद वो डाटाबेस सर्वर के पास इसको भेजेगा। डाटाबेस सर्वर उस क्वेरी को पढ़ेगा कि ये डाटा मेरे से फैच हो रहा है, ठीक है, तो इस रिक्वेस्ट के डाटा को यानी उसका रिजल्ट जो होगा वापस वो क्लाइंट को भेज देगा, ठीक है ना। अब मैं आ जाता हूं यहां पर थ्री टायर archietecture में, इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है। इसमें क्या होता है, वर्क वो का वो है, लेकिन थोड़ा सा मेजर डिफरेंस वो मिलता है आपको कि जब यूजर जो होते हैं, देखिए यहाँ पर तो लिमिटेड यूजर रहते हैं, इसमें अनलिमिटेड यूजर रहते हैं, यानी जितने चाहे यूजर वो क्लाइंट के पास आ सकते हैं या उसके थ्रू रिक्वेस्ट मांग सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए ये दोनों यूजर ने कुछ रिक्वेस्ट की है इस क्लाइंट के थ्रू, ठीक है ना, तो यहाँ पर ये रिक्वेस्ट इसमें फिलअप की, तो फिलअप करने के बाद वो डायरेक्ट डाटाबेस से कनेक्ट नहीं हो रही है। देखिए यहाँ पर ये डायरेक्ट डाटाबेस के पास कनेक्ट नहीं हो रही है। ये क्या होगी, जो भी रिक्वेस्ट होगी वो क्वेरी के रूप में पहले जाएगी एप्लीकेशन सर्वर, यानी जिसको बिजनेस लेयर भी कहा जाता है, इस लेयर पर आएगी ये रिक्वेस्ट, ठीक है ना, क्वेरी में कन्वर्ट होकर यहां पर आएगी, यहीं पर ही प्रोसेस होगी, ये यहीं पर आएगी और यहीं पर प्रोसेस होगी। फिर ये क्या करेगा, उसका एक फिक्स फॉर्मेट तैयार कर लेगा कि मुझे सिर्फ डाटाबेस से ये प्राप्त करना है। तो डाटाबेस को यहां पर रिलैक्सिंग मिल जाता है, रिलैक्स हो जाता है डाटाबेस। डाटाबेस का सिर्फ काम यहां पर यही रह जाता है कि मुझे एप्लीकेशन लेयर जो बोले कि मेरे को वो डाटा उसको भेजना है बस। लेकिन यहां पर क्या था, वो क्वेरी खुद ही प्रोसेस करता था, फिर उस डाटा को खुद सर्च करता था, फिर रिजल्ट देता था, तो उसका काम भी तो थोड़ा लोड भी तो बढ़ गया ना, तो परफॉर्मेंस भी धीमे हो गई, ठीक है ना, उसका रिजल्ट भेजने का जो टाइमिंग है उसमें भी थोड़ा डिले हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, एप्लीकेशन प्रो सर्वर के ऊपर ही वो जो रिक्वेस्ट होगी वो प्रोसेस हो जाएगी, जो क्वेरी होगी वो यहाँ पर ही जो है प्रोसेस हो जाएगी इसी लेयर पर। तो प्रोसेस होने के बाद वो चाहेगा कि भाई ये क्लाइंट का यूजर जो है वो क्या चाहता है, तो वो डायरेक्ट पका पकाया जो रिजल्ट हो, पका पकाया जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर आ जाएगा। जबकि यहाँ पर क्वेश्चन पहले यहाँ पर मंगवाया जाता था, फिर उसको ये समझता था, क्वेरी को कन्वर्ट करता था, फिर उसका रिजल्ट फैच करता था कि है क्या, फिर उसके बाद उसको सेंड करता था क्लाइंट के पास। यहाँ पर तो एप्लीकेशन सर्वर जो है वो काम कर देता है इसका, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक तो सर्वर का जो लोड है वो कम हो रहा है, डाटाबेस को सिर्फ क्या भेजना है वो उसको पता रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज ये तो ये हो गया कि इसका एक परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, ठीक है ना, इसका जो वापस रिक्वेस्ट का जो रिजल्ट होता उसको भेजने में उसका स्पीड वो रहेगा रिजल्ट, यानी फटाफट यहाँ पर आया, इसने तैयार किया, इस पर भेज दिया, हटो हाथ रिजल्ट मिला, यहाँ पर भेज दिया, तो इसका भी टाइम अप हो गया, वापस जो टाइम होगा वो ग्रोथ रहेगा, मतलब यहाँ पर जो रिजल्ट होगा वो फटाफट आपको वापस मिल जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर क्या मिलेगी आपको कि यूजर डायरेक्ट डाटाबेस से कनेक्ट नहीं हो रहा है, इसका मतलब है कि यहां पर आपका जो डाटाबेस होगा उसको भी सिक्योरिटी प्रोवाइड हो सकेगी, यानी आपका जो डाटाबेस होगा वो सिक्योर रहेगा, यानी डायरेक्ट ये कनेक्ट नहीं हो रहा है यहां पर, तो आपका जो डाटा होगा यहां पर जो इस डाटाबेस सर्वर में है वो यहां पर आपका सिक्योर रहेगा।
That is a three tier architecture and two tier architecture. ठीक है, तो यहां पर ये मेजर डिफरेंस इसके अंदर आपको मिलते हैं, इनके एडवांटेज और डिसएडवांटेज यहां पर ये आपको देखने को मिलते हैं। यहां पर आपको क्लाइंट को जो है डाटाबेस डायरेक्ट कनेक्ट किया जाता है, जबकि यहां पर एप्लीकेशन के पास भेजा जाता है आपका रिक्वेस्ट क्वेरी के रूप में, फिर ये प्राप्त करेगा, फिर ये उसके ऊपर डायरेक्ट रिजल्ट, मतलब इसको पता है कि मेरे को भेजना क्या है। यहां पर ये क्या करेगा, पहले क्वेरी का वेट करेगा, क्वेरी आएगी, प्रोसेस होगी, उसके बाद डाटा फेच होगा, फिर रिजल्ट उस भेजा जाएगा। यहां पर तो प्रोसेस जो है यहीं पर हो जाएगा, क्वेरी क्या है वो भी हो जाएगी, इसको रिजल्ट क्या भेजना है वो यहाँ पर डायरेक्ट भेजा जाएगा, ये रिजल्ट यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएगा। तो इसमें और इसमें जो है मेजर डिफरेंस जो थे वो आपको मैंने बता दिए हैं, और ये किस प्रकार से काम करते हैं वो भी आपको कार्य प्रणाली भी समझा दी है, एडवांटेज डिसएडवांटेज भी आपको देखने को मिल चुके हैं। ठीक है, और इसके अगर और इसके अंदर आप जो है वो बैंक एप्लीकेशन वाला अगर आप एग्जाम्पल लेंगे तो मेरे हिसाब से आसानी से समझ पाएंगे आप। ठीक है, तो ये बेसिकली आपका होता है थ्री टायर और टू टायर archietecture के अंदर डिफरेंस, कार्य प्रणाली, एडवांटेज और डिसएडवांटेज। ठीक है, इसके बाद हम जो है टू टायर archietecture और थ्री टायर archietecture के बाद जो है हम dbms से संबंधित और इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है उसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। साथियों, आप हमारे चैनल को इसी प्रकार सपोर्ट करते रहिएगा। वीडियो अगर आपको आसानी से समझ में आ चुका तो इसको लाइक कीजिए, इसके नोट्स बनाते रहिए। अगर आप नोट्स नहीं है आपके पास तो हम आप हमारे जो है टेलीग्राम चैनल के अंदर भी ज्वाइन होकर आप उससे डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ मैं sampat liler आप सभी से अलविदा ले रहा हूं। जय हिंद, जय भारत।